दिल से दिल तक, दिल से दिल तक।
इस पूजा का अंतिम विधान सिंदूर दान से होता है। आप अपनी पत्नी के मांग में ये सिंदूर भरिए और पूजा को संपन्न कीजिए।
हे अम्बे माता जी, ये पंडित तो आज मेरी शादी करा ही डालेगा, मेरे को ऐसा लग रहा है।
भाभी, अगर ये parth पूरी रस्में पूरी कर लेगा तो शादी के टाइम पे मैं क्या करूंगा?
parth, क्या सोच रहा है बेटा? shorvori बहू की मांग में ये सिंदूर लगाओ।
नहीं, ये नहीं कर सकता।
parth, parth, parth क्या हुआ है?
मैं आप लोगों से कुछ कहना चाहता हूँ।
अमन जल्दी जाओ, कैसे भी parth को रोको।
बात ही है।
parth, वो तेरे कोई अमेरिका के डीलर का फोन है, कोई कंसाइनमेंट के बारे में बोल रहा है, अर्जेंट है, बात करनी पड़ेगी। हाँ एक सेकंड, हाँ दे रहा हूँ।
हेलो।
parth, अगर तुम ये करना चाहते हो तो मैं तुम्हें रोकूंगी नहीं, लेकिन इतना याद रखना कि अगर ये सच बाहर आ गया तो दादी जी, दादाजी, माँ, पापा सबके दिल ही नहीं टूटेंगे, उनके विश्वास भी टूट जाएंगे और हमारा ये रिश्ता भी टूट जाएगा। parth, मैं जानती हूँ कि आप मुझसे बहुत प्यार करते हैं और ये भी जानती हूँ सिंदूर के क्या मायने हैं आपके लिए, लेकिन यकीन करो मेरा, मेरे लिए भी ये इतना आसान नहीं है parth. मेरे लिए सिंदूर मेरी जिंदगी है, लेकिन मैं ये कैसे भूल सकती हूँ कि मैंने और तुमने एक जिम्मेदारी ली है, हमारे बच्चे को इस दुनिया में लाने की जिम्मेदारी।
हमारे परिवार को दुनिया की सारी खुशियां देने की जिम्मेदारी। और parth, दुनिया की कोई भी रस्म, कोई भी दर्द, कोई भी बात इस जिम्मेदारी से बढ़कर नहीं है parth.
मुझसे ये नहीं होगा।
Parth please Parth,
बाब, बिजनेस कॉल है ना, डिसीजन मेकिंग थोड़ा सा क्रूशियल है, इसलिए don't worry, you'll be fine.
अगर आप ही कमजोर पड़ जाएंगे तो मैं अपने आप को नहीं संभाल पाऊंगी। parth प्लीज मेरा हाथ थाम लीजिए, उसके बाद जो करना है कीजिएगा, मैं नहीं रोकूंगी। प्लीज parth, अपनी shorvori के लिए इतना कर दीजिए प्लीज parth, parth प्लीज।
ठीक है।
Parth,
जी दादी जी।
तू बहुत परेशान लग रहा है, सब ठीक तो है ना?
हाँ दादी, सब ठीक है। चलिए, वो पूजा की आखिरी रस्म बची है तो उसे खत्म कर देते हैं।
हाँ आओ बेटा। पंडित जी शुरू कीजिए।
जी लीजिए बेटा, आप इनकी मांग में सिंदूर भरिए।
मुझ में तू ही कतरा कतरा बसी, सांस ये मेरी तुझ में उलझी हुई, धड़कनों पे तेरी दस्तक, उठे दिल से जाए दिल तक।
मुझे माफ कर देना parth, कभी नहीं सोचा था कि मुझे खुद तुमसे कहना पड़ेगा किसी और की मांग में मेरा सिंदूर डालो। I am sorry Parth.
बेटा, अब आप दोनों खड़े हो जाइए। ये रामदल माँ का विशेष प्रसाद है, जिसे होने वाले बच्चे के माता पिता होने के नाते सिर्फ आप दोनों को ही यह प्रसाद ग्रहण करना है। इस प्रसाद को आप औरों में वितरित नहीं कर सकते हैं।
बा, मैं भी कुछ तोहफा लाई हूँ shorvori वो के लिए। ये लो shorvori वो तुम्हारे लिए।
सदा सुखी रहो। अब पूजा तो संपन्न हो गई, अब हम अपने parth की दुल्हन का चेहरा तो देख ही सकते हैं ना? क्यों?
एकदम साची बात बा।
shorvori बहू, parth, क्या हुआ इसे? क्या हुआ?
लगता है गर्मी की वजह से उसे चक्कर आ गया।
तो बेटा जल्दी से इसे अपने कमरे में ले जा।
teni, तुम घूंघट हटा सकती हो, यहाँ कोई नहीं है।
teni, तुम ठीक तो हो ना?
ऐसे घूर घूर के क्या देख रहे हो तुम लोग मेरे को? मैं कोई चुड़ैल थोड़ी ना हूँ। अरे वो तो ये गोद में उठा के लेके और इतना बड़ा घूंघट भी था तो आंख लग गई मेरी। और अच्छा हुआ तुम दोनों ने जो आज फोन करके बचा लिया, नहीं तो ये तो पूरी पोल पट्टी खोल देता आज हम सबकी। मेरे को तो ना ये सोच सोच के डर लग रहा था कि पता नहीं किसकी ज्यादा धुलाई होगी, मेरी या इसकी। पर इसने ना एंड मोमेंट पे सिंदूर भर के मामला खत्म कर दिया, सब बच गए।
मैंने तुम्हारी मांग में सिंदूर नहीं भरा, ऐसा मैं किसी कीमत पर नहीं कर सकता।
मतलब
Teni, thank you भाई। भाई मेरे हाथों से तो तोते कबूतर पता नहीं क्या क्या उड़ रहे थे। ये सिंदूर की भी रस्म तू ही पूरी कर लेगा तो फिर शादी में मैं क्या करूंगा? मैं तो यही सोच रहा था, लेकिन तूने ऐसा नहीं किया। Thank you so much.
ये आखिरी बार आखिरी बार है जब तुम्हारे कहने पर मैं ऐसा कुछ कर रहा हूं, इसके बाद कभी नहीं।
I'm sorry Parth. I'm sorry Teni. सिर्फ मेरे कहने पर तुम दोनों ने इतनी बड़ी मुश्किल अपने सर ले ली। Thank you so much.
इसे हाथ मत जोड़, ये ले।
ये बच्चे की माँ के लिए जो मेरा था वो मैंने ले लिया।
दिल से दिल तक, दिल से दिल तक, धड़कनों पे तेरी दस्तक, उठे दिल से दिल तक, दिल से दिल तक, दिल से दिल तक, धड़कनों पे तेरी दस्तक, उठे दिल से जाए दिल तक।
मैं कपड़े बदल के आती हूँ।
ऋषभ बेटा, आज रात तुम यहाँ क्यों नहीं रुक जाते? फिर सुबह अपने रमणीक अंकल के साथ चले जाना ऑफिस काम पर।
जी दादी, जैसा आप कहें।
ठीक है, अभी आती हूँ मैं।
जी।
जागृति बेटा।
जी दादी।
अरे ऋषभ को जल्दी से प्रसाद तो दो।
आप ठीक है ना?
जी thanks.
माँ ने प्रसाद भेजा।
आप गेस्ट रूम किधर है?
आप चलिए, मैं आपको दिखाती हूँ।
जी।
एक होता है कुल्हाड़ी पैर पर मारना, आज तो मैंने अपना पैर ही कुल्हाड़ी पे दे मारा।